जहीन दोस्तों सारा ने प्यार बड़ी राम राम स्वागत आपने यूटूब चेनल को उपरे तो आपकी है मिवाड को इत्यास शुरू कर राख्यों तो मिवाड का जो आगला सासक है वह मारना प्रताब की पुत्र मारना अमर्शिंग पर्थन जिनका सासनकाल है वह 1597 से ले सोड़ा सोबी से स्वी तक अब कि है का मिवाड के इत्यास में थोड़ों समय ज्यादा जूरूर लागी आपन लेकिन आप कोई जाद अब देखो डिटेल से को नहीं है यानि का बर्थपूर के जाट वस एक दिन में कंप्लेट हो जाएंगे जिसल मेरे के बाट्टी वस एक देखी जाओ अब क्ये चैनार की वीडियो में ले किया जाओ मैं मेरा का मिरा कर नहीं चीदि शील्ग वे कि नोखरी करनी है अगर बही किताब लिया होगा परसना की किताब 2100 परसना की किताब नहीं यूटूब को पर देखना लागा जाओ अधेकर सगुन भी अतरा रखा है जिए आप या कमाईन कन्यादान आज कोंने लिख आगे वहीं पुस्तक निकाड़ागा लेकिन कुल मिलागी बात यह है यह कुछन आंसर की वीडियो मत देख्या करो यूटूब को पर कोई भी पड़ाव है अब ताने चलोगे लेकिन कोई नहीं हो नहीं मेरी बात कोई भी अगर बंदो नोकरी लाग रहे हैं कोई भी डिपार्टमेंट मोई बैंगा नहीं पर जा क की दो मिट बैटकी शूरूर कभाई तो किशन आंसर की किताब पटि के भी जवाब होगो मैं किशन की कदि किताब को यूटती मनें कदी यूटूब को पुरे किशन आंसर की वीडियो देखी अर्या सब आपका पीचा कमा रहे हैं सब यूटूब को पर सब्सक्राइबर बढ़ा रहे हैं कि उसना अंसर की वीडियो करा की हैं कि गरूगा बताओ यानि का थारो कोई करियर को न मना रहे हो सब सीधी सी बात है अगर कोई चीज ने पढ़ा डिटेल से नी पढ़ा डिटेल से रहनी समझोगा तो बैखातर बैख यह और खूब वेकर नसी आवंगी पहले भी खूब निकड़ी आगा और आज आवंगी तो बैखातर देखो हैं चीज डिटेल से पढ़ा सेलेक्शन जिद्यों अब लागे का सर टाइम भाई टा ज़्यादा जुरुरी है लागनुक है चलो अपने तो पढ़ाओं आपने तो देरे-दरे मस्तियों चलना अब आपने कंप्लीट करते हूं अब अगर बच्चेंगा तो आपने माराना राज सिंग बच्चेंगा बस एक दिन की वीडियो हो रहें बैक बाद मिवाड को इति अगर ने अगले मुगल बात्सा मनते हैं जहांगीर जहांगीर ने सोचा कभी जो का मेरा फिता नहीं कर पाया वह मैं करूआ करूं हम जहांगीर ने भी मिवाड के ऊपर खुब सा रहा करमने कि लेकίν मिवाड वाड़े ने फिर दिना सविक आर मियार जहांगे लेकिन बैटे को सब्चया ऑप मिवाडी की इस्तती सीजरल ओगी लेकिन फिर दिन्ता स्विकार ने Kraft हैं जो हमारी अदिन्ता स्विकार नहीं करें यानि राजपुता ने कि सभी रियास्तों ने हमारी अदिन्ता स्विकार कर ली मुगलों की अदिन्ता स्विकार कर ली लेकिन मेवाड वड़े कौन सी मिट्टिक हैं जो हमारी अदिन्ता स्विकार नहीं करें तब किसे ने इनको बता अगर भगत को कश्ट होगा तो बगवान को तो दुख होगा ना तो इसके लिए आप जनता को नुक्सान पुचाओ तो राजा को दूख होगा जाकर तब सहाँ जाने मेवाड के जनता के साथ में अत्याचार किये उनके घरों में लगा दी गई میवार के जो अपने घर थे उन्हें में आग लगा दी गई मैवार बच्चों के साथ में यह मानमी व्यार किये गई उन्हेर जहता बाग कर गई कि यानि वाणารप यहांने मन्हें करन सिंह के बेटे करन सिंह के बाद पास में गी थी मेवारर के λनता Gins कि देखो हमने आपका खूब सेयों किया लेकिन अब तो हमारे मैलाओं बच्चों के साथ में ये मतलब जबर्दस्ती कर रहे हैं अब बताओ क्या करें तब क्रण सिंग ने बात बही गए बिल्कुल बात तो सहीं है कि तब क्रण सिंग गया अपने पिताजी अमर सिंग के पास जाएगी जनता ही मर जाएगी तो क्या राजार क्या परचा तब अमर सिंग निकाहा कि देखो संधी तुम कर लो उसके बाद में तो यहां से चला जाँगा यानि मेरी पिता मारना परताप ने कभी मुगलों की दिंता स्विकार किये निथी मैं कभी करूँगा निया तो यह मेवाड के माणाओ क्यों प्राक्रमन करते तो साइध मिवाड कभी अधिन नहीं होता लेकिन इन्हों ने जबर्दस्ती किती महिलाओं बच्चों के साथ में मेवाड की जनता के साथ में इसलिए इनको देंता स्विकार करनी पड़ी इसलिए मुगल मेवाड संदी होगी है ठीक है कि अटिंग डाले नहीं मुगल मेवाड संदी मुगल मेवाड संदी कब होगी पांच फर्वरी 1615 को किन के मद्धि होगी वैसे तो देखो नाम अमर्सिंग ही आएगा क्योंकि उसमें मेवाड के साथ अमर्सिंग है तो इधर तो अमर्सिंग और उधर किसका नाम आएगा वैसे साजा अन्त करके आजना एकजाम केंदर सास कोण तो उसमें जहांगीड तो नाम आएगा अमर्सिंग जहांगीर के मद्दे मुगल मिवार संदी यह आया नहीं था जहांगीर हैं लेकिन यह नाम भी नहीं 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 आइगा तो मुगल मिवार संदी हो याद रखना पांच प्रोरी 1653 एकव को मिवाड के सास्कु ने मुगलों के देंता स्विकार की थी अब संदी की कुछ सर्ते हैं यानि कि मेवाड वाले सर्त रखें नहीं सबसे पहले सर्त यह रखी गई कि मेवाड का महारणा कभी भी मुगलों के दरबार में नहीं जाएगा मेवाड के महारणा कभी भी मुगलों के दरबार में नहीं जाएंगे साद्जा ने का कि रूको म मकल फरम कर लोगा मेरे पिताजी से तो साद्जा ने जानगिर को कॉल किया फोन पर देंगे कि हम तो सविकर नहीं कर रहे मेवार के मारना कभी भी मुगलों के साथ में विवाहिक समधस्ता पितनी करेंगी यानी मेकदी मारी बाणने पेटेंगे सादी मुगलां के साथ में कोंनी कराऊ सिधी सी बात ये, साझ जो बले, ठीक मानना मन्जूर येने सबसे बहले धो बात है कि ठीक मन्जूर में बड़के मारणा नहीं जाए न наконец दूसरी बात ये है कि बढ़ने कि तॉट द्रोग है जो तुमारे पास मेरा चितोड द्रोग है जो दो कि तोड़ दो तो जाए जाएगा वह हजार गुर्षवार लेकी खास नहीं है लेकिन यह तीन चीज़ें आप ध्यान में रखना तो यह थी अपने अमर सिंग की बस यह खास बात थी मुगल मिवार संधी होती है अब अमर सिंग संधी से इतना दुखी होता है कि राजपाट कर सन्यास ले लेता है बस तो अब बहुत जादा दुखी हुआ कि मतलब मेरे पिता ने इतना संगर्स किया था लेकिन आज मैं मतलब संधी करनी पड़ी लेकिन वो मजबूरी ऐसी थी अब करें तो क्या करें अब जब जनता के साथ में अगर इतना मतलब एनितिक विवार होगा तो राजपाट क्या करेंगा अगर भगत को दुख होगा तो भगवान को तो कष्ट पूचेगा ना तो इसके बा कि वह एपने अहड में अहर कहां में अदेपूर में चाहत हैं और इसके बाद मियृ виде अम अमर सिंह के बाद में मिवाड की जितने सहोस विए न उनोग सДर्य यह एग मासतीयों का अदिला कहा झाता है ठीक है और सब्द सब्दा है अब्यकों तुप अधरी लगर मिखें मारना परताब के बाद में विवाड की जितने भी सासक थे उन सब की छत्रियां अहड में है इससे पहले देख लो जैसे अपने मारना परताब की छत्री कहीं है मारना उदेशिंग की छत्री कहीं है इसके लावा राणा सांगा की कहीं पर है सब की अलग लग जगह पे छत्री ह रणा संगा के अपने मांडल गड मी है ठीक है इसके लाओ अपने मारना उदेश सिंग की है वो अपने गोगुंदा मी है तो इस परकार से सब की अलग लग छत्री थी लेकिन इसके बाद में मारना परताब की बाद में जितने भी मिवाड के साथ सक हुए है उन सब की छत्रिय से इसके बाद में सासक मनेंगे करण सिंग यानि सोड़ा सो बीस से लेकर सोड़ा सो अठाथाइस स्वी तर यह बता देते हैं महारणा करण सिंग कि मोगल से महारण मि graduate सासक मोगल दर्बार में जाने वाला कोन हे महारणा करन सिंग तो सबसे पहले बात तो यहीं लिखने ना कर चाimat वाला मिवाड का पर्थ मिवराज मुगल दरबार में जाने वाला मिवाड का पर्थ मिवराज और जहांगिर ने इनको जाते ही 5000 की जात और सुवार देकर अपना मनसबदार बनाया यानि का जाते ही जहांगिर ने जाते इनको क्या किया 5000 की जात सबसे बहुत ये जो जात यह पांच दारगी दाट सवार होती थी यह बहुत बड़ी अथी पहले जैसे इस परकार से डिवाइड करते थे जांगिर ने जांगिर बड़ा खुस वा कमिवार्ड की राया का मुगल दरबार में तो जाते इनको 5000 के जात्सवार दे दी और अपना मनसबदार बना दिया एक बात तो यह ध्यान में रखना और अपने मुगल दर्बार में जाने वाला मिवाड़ का पर्थमिवराज गोण था महरणा करनसी दूसरी बात एक अपने पिछोला जीद देखिए नहीं देखिए त जैने खैरवाड़ा केंदर अपने ट्रेनिंग सेंट्र है तो राश्थान पोलिस का तो खैरवाड़ा से 30 किलो मेटर ही दूरी पर अपने खैरवाड़ा से के दूरी पर उधेपुरी तो आप मतले आणा तो इकी है जग मंदिर है पुरेक जग निवास एक का तो नाम क्या है इसका तो नाम है जग मंदिर सबसे पहले क्या मनेगा मंदिर मैं सबसे पहले बगवान की जग है तो मनाओ जग मंदिर नाम है वैसे दो मुस्यम ही है और यह है जग निवास आप अगर जाके देखें पिछोला जेल में मनेवें दुनों के दुनों बहु है थीक निर्मान शुरू निर्मान कराया था सुरू कराया था पил निशिर्ष के जदा अनुडम्यात हुआ लेकिन इसका निर्मान पूरा किस ने कराया था सु nhất При इसका नाम जगत सिंग पर्थम ने करवाया था वर इसका जगत सिंग सेकेंडर नहीं करवाया था ठीक है याद रेजे पिछोला जेल में जग मंदिर बना हुआ है और जग निवास बना है सबसे पहले मंदिर यानि भगवान की पुजा सबसे पहले तो जग मंदिर का निर्मान किस ने करवाया था तो जगत सिंग पर्थम होगा यानिक इसके नाम पर ही जगत सिंग पर्थम ने इसका नाम करते है जग मंदिर इसके बाद में जगत सिंग सेकेंड बनते हैं तो इन्हों ने कर दिया जग निवास याद रहे जाए तम सिंपल से पहली मंदिर है फिर निवास है यह से जगत सिंग फश्ट है यह जगत सिंग सेकेंड है यह पर अपने पिछोला जील में अपने नटनी का चबूत्रा बना होगा है और एक खास बात हो रहें महरणा क्रण सिंग ने 1622 इस वी केंदर कब सर शोड़ा सो 222 इस वी में सहां जहां सांजा को सरन दी थी कि अभी बताता हूं किया बात ही अब कहां पर सरन दी है और यह जांगिर भात तब जांगिर भागा इसकी पीछे तलौः लेकर ए तो सांजाने भून किया अपने करण सिंग को अरे यार कब बात ही आ आओगी कशाथ होगी का पिताजी क साथ हूं तो लड़ाई होगी अब रोटी मिलनी मुश्कील नहीं कहा है अब तुम बता कहें जो में काम करका है अपना अठा जग मंदिर माजया का अभी मैं निर्मान का लिए शुरू कराए वे एक कमरों है बढ़ियां अभी एक कमरों मणाए हुए मैं लेकिन तेरे खातर बढ़ियां एक मुष्ट के लाग हो कोई खास बात नहीं है अगि क्सक्राहण जगत्सींग प्रथम अपसा अपने बाल जगत जगत्सिंग पर्थम यानिक है महाराणा जगत्सिंग पर्थम पर्थम थोड़ा ध्यान में रखना ज्यादा इनका वह कोई तो तिन बातें बस ध्यान में रखने माली सासनकार है 1628 से लेकर 1622 इसके बाद में मालना राज सिंग आ जाएंगे जिनका सासनकार 1622 शुला सो असीस भी है अब देखो मालना जगत्सिंग ने एक बात तो मैंने बताई दी कि यानि इनोंने पिछोला जिल में अपने जग मंदिर का निर्मान पुरा करवाया था ठीक है जग मंदिर दूसरी बात कि आए कि मालना जगत्सिंग को इस एक पर सपना आता है सपने में इनको बहुआन विशूनół दीखते हैं बहुआने जगत्सिंग में एक मंदिर का निर्मान करवा और मंदिर उन अचे पंचाइतन सेली में तब जगत्सिंग बोला ठीक है मना दूंगा सुबह बढ़ाएं को जब उठते दरवारी वह बुलाते हैं यार इसे रात में भगवान विष्णु आया थे और बोले कहां मेरे मंदर का निर्माण कर रहा रहा तब दरवारी ने कहा कि करवाई दो क्या पता कि अगर भी वह बड़ी का सपना होगा पर मंदिर का निर्मान करवा दो तो इस बात के लिए इनोंने मंदिर का निर्मान कराया था और उस मंदिर का नाम था जगदीश मंदिर जग्दीष मंदिर ने इसका दूसरा नामस शपनों में बना मंदिर इसके मंदिर का निर्मान कराया था उद्यपुर्ण है आराम से जब shifting आप उद्यपुर जाओ देख लेना आराम से 5010 शेलिया देख son बढ़ा देता है किसमें बढ़ा यह पंचायतन सेली में जैसे इसके चारों और छोटे-छोटे-छोटे मंदिर होते हैं ऐसी चारों से और बढ़ा मंदिर होते हैं तो इस चैनी में बढ़ाया गया चारों चोटे-छोटे मंदिर हैं आप जब भी देखने जाओ तो आरामसे भीडिया स्यांदार मंदिर हैं जग्दीश मंदिर हैं मैं तो देख आचुके हूं तो थीक अभी यानि पंचाय दिन सली में इसका निर्माण कराया था जगदिश मंदिर्या सपनों में बना मंदिर इसके पास में ही इन्हों ने एक अपनी धायमा इनकी धायमा थी जिसका नाम था नोजुबाई थीक है यानि जैसे अपने मारणा उद्यसिंग की धायमा थी पन्ना धाय वैसे मारणा जगद सिंग पर्थन की धायमा थी नोजुबाई वेसे अपने राजुकमार होते थे तो इनके छोटी उमर में जो देख भाड़ करने वाली महिला होती थी ना उनको के थे धायमाई तो यह अपने बघवान की पुझजा करती थी पासमी इस अपनी जगदिश मंदर के पास में मंदिर है है अदि है मंदिया थाय मंदिर यानि दाइमा के नाम पर मुणा था तो इसका नाम है ध्यमंदिर है पूछ भी लिए कभी कभी काँपी है तो दाइव मंदिर हुद्यपुर्मी है किसने निर्मान कराया था मारणा जगसिंग पर्थम ने करवाया था अपनी दाइमाई नोजुबाई के लिए ठीक एक बात हो रहे बैस यह थोड़े दान वीरता और वाक टूता के लिए परसीद को बंदा बोलने में माईर होता है उसको कहते हैं वाक टूता तो दानवीरता और पर परसीदिंग पढ़ाना जगसिंग परकान तो बहुत अब जैसी अगर मारणा रासिंग पढ़े ना तो मारणा रासिंग नोगा ने मैं जाहे नहीं सकते इनके आत्म में खुजरी शुरू हो जाती थी तो माना रासिंग ने उरंगजिप से पंगा ले लिया यानि अब तो मैं लड़ाई करूंगा क्या है कि इनके मतलब तलवार ठंडी पड़ गई थी तब माना रासिंग ने का कि नहीं यार काफी से में हो गया यूद क है कि जल्दी रिविजन हो जाएगा इस प्रकाश चे समझाया गया है कि आप बात्स में इस प्रकाश से इन मिवाड के सास्कों को वापिस से पूरा रियूजन कर सकते हूं ठीक दोस्तों धन्यवाद थैंक्यू जय हिन जय भारत